हाईटेक एग्रीकल्चर करने वाले जो फार्मर्स हैं, जो खेती में नवाचार करना चाहते हैं और एग्रीकल्चर की नवीन पद्धतियों को सीखना चाहते हैं, उनके लिए NABARD के कैट जो प्रोग्राम है उसमें युवा जागृति संस्थान ने जो प्रोजेक्ट प्रपोजल लगाया, 25 फार्मर्स के लिए NABARD ने हमें एक प्रोजेक्ट स्वीकृत किया गया है, जो जो Mini Israel जो Jobner है वहाँ पर हमारे फार्मर 27 तारीख को जा रहे हैं। मैं इस वीडियो के माध्यम से आग्रह करूंगा कि ऐसे फार्मर जो खेती में नवाचार करना चाहते हैं और ग्रीन हाउस या ड्रिप इरिगेशन या मल्टी मल्टीपल एग्रीकल्चर का जो पायलट देखना चाहें, इच्छुक हों, वो इस कैट एप्ली कैट जो हमारा प्रोग्राम है उसमें सम्मिलित हों। और 27 तारीख को सुबह बानसूर से 6 बजे प्रस्थान करेंगे 25 फार्मर्स। और विशेषकर ऐसे किसानों का हमने चयन किया है जो कृषि में ग्रीन हाउस या फिर सब्जी उत्पादन की नवीन तकनीकों को सीखना चाहते हैं। तो मैं आप लोगों से आग्रह करूंगा कि NABARD ने जो प्रोजेक्ट युवा जागृति संस्थान को स्वीकृत किया है किसानों को खेती की नवीन पद्धति सिखाने के लिए, उसमें जो भी किसान इस तरह का नवाचार करना चाहते हैं, रुचि रखते हैं, वो हमारी युवा जागृति संस्थान की टीम से संपर्क करें और अपना नामांकन स्वीकृत करें, जिससे कि 27 तारीख को जाने वाले इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में हम उन्हीं फार्मरों को लेके जा रहे हैं जो नवाचार करने के लिए प्रेरित हैं और उन्हें सीखने के लिए कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिला। मैं पुनः NABARD का आभार व्यक्त करूंगा कि उन्होंने ऐसे किसानों को खेती की नवीन पद्धति सीखने के लिए युवा जागृति संस्थान को ये प्रोजेक्ट स्वीकृत किया है। पुनः मैं बार बार NABARD का धन्यवाद करता हूँ।